गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स दसवीं वाले बच्चों के लिए हमारा ये जो लेसन चल रहा है वो समास के ऊपर है। समास में हमने अब तक यहाँ पे समास के पांच प्रकार देखे। उसमें पहला अव्ययी भाव समास, दूसरा तत्पुरुष समास, तीसरा कर्मधारय समास, चौथा द्विगु समास, पांचवा द्वंद्व समास। अब बच्चों हम यहाँ पे समास के छठा जो बाकी रह गया है उसको यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो छठा उसका अंतिम प्रकार है बहुव्रीहि समास। कौन सा बच्चों? बहुव्रीहि समास। अब बहुव्रीहि समास की परिभाषा को पढ़ लेते हैं पहले। जिस समास का कोई भी पद प्रधान नहीं होता, प्रधान यानी मुख्य, जिस समास का कोई भी पद क्या नहीं होता, प्रधान यानी मुख्य नहीं होता, बल्कि कोई अन्य ही प्रधान होता है, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। बच्चों मैंने आपको नाइन्थ में भी बताया था कि जैसे कि कोई शब्द दिया गया है उसका हम विग्रह करते हैं, विग्रह करने पर उससे हम प्रश्न पूछते हैं और उस प्रश्न के द्वारा हमें कोई तीसरा ही नया जवाब मिलता है, उसको क्या कहेंगे? बहुव्रीहि समास, ठीक है। अब यहाँ पे जो बहुव्रीहि समास है, ये बहुव्रीहि समास उसमें कोई भी पद यानी कोई भी शब्द प्रधान यानी मुख्य नहीं होता है, ठीक है। अब उसको इस बहुव्रीहि समास की परिभाषा को हम लोग उदाहरण के द्वारा ज़्यादा समझते हैं। ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पे जैसे कि समस्त पद, समस्त पद यानी यहाँ पे सामासिक पद, सामासिक पद कौन सा है? यहाँ पे नीलकंठ। नीलकंठ शब्द का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, उसका विग्रह करेंगे। विग्रह करने पर नीला है कंठ जिसका, ठीक है, नीला है कंठ जिसका, हमने ये विग्रह किया है। विग्रह करेंगे तो अब हमें प्रश्न पूछना है। ये पहला शब्द हुआ नीलकंठ, उसका विग्रह करेंगे तो नीला है कंठ जिसका। अब हम प्रश्न करेंगे यहाँ पे कि किसका कंठ नीला है, तो हमें जवाब मिलेगा किसका? शिव, शंकर, महादेव। तो यहाँ पे वो नाम आया, देखो शिव। तो यहाँ पे एक शब्द से हम उसका विग्रह करेंगे, उसको तोड़ेंगे और उससे प्रश्न पूछेंगे। प्रश्न पूछने के बाद हमें जो जवाब मिलता है वो क्या कहलाएगा? बहुव्रीहि समास। अब यहाँ पे दूसरा शब्द देखो बच्चों, उसी प्रकार से दशानन, दशानन, यहाँ पे दस है आनन जिसके, आनन यानी क्या है? दस यानी संख्या, ठीक है। यहाँ पे ऊपर देखो कंठ यानी गला, ठीक है, नील यानी नीले रंग का, किसका गला नीले रंग का है, ठीक है। यहाँ पे दशानन, दश यानी संख्या, आनन यानी मुख, दस है आनन जिसके। अब हमें प्रश्न पूछना है किसके दस आनन यानी मुख है, तो किसके दस मुख है? रावण के। तो ये तीसरा पद हमें मिला, तो ये क्या कहलाया? बहुव्रीहि समास। उसके बाद यहाँ पे तीसरा उदाहरण देखते हैं बच्चों हम, लंबोदर।
लंब यानी बड़ा, उदर यानी पेट। उसका विग्रह करेंगे तो लंबा है उदर जिसका। ठीक है, प्रश्न पूछते हैं, किसका उदर लंबा है? तो गणेश जी का। नया शब्द मिला तीसरा, तो ये क्या कहलाया? बहुव्रीहि समास। चौथा उदाहरण दिखते हैं यहाँ पे विषधर, धर यानी धारण करने वाला, विष, विष यानी जहर, जहर को धारण करने वाला। देखो विष को धारण करने वाला, तो यहाँ पे सांप, सांप ने विष को धारण किया हुआ है। ठीक है, अब एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पे विषधर पूछा जाता है तो विष को धारण करने वाला। ठीक है, यहाँ पे नीलकंठ है, नीला है कंठ जिसका वह, तो क्या होगा? शिव। बच्चों एक बात मैं आपको बता दूं, परीक्षा में अगर ये शब्द ज़्यादातर नीलकंठ है, दशानन है, विषधर है, ऐसे शब्द मोस्ट आईएमपी है जो परीक्षा में पूछे जाए ऐसे शब्द। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमारे समास के जितने भी छह भेद हैं, ये छह भेद हमने देखे। आगे वाले बच्चों वीडियो में हम लोग ये जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कर्मधारी और द्विगु में क्या अंतर होता है, बहुव्रीहि और द्विगु में क्या अंतर होता है, नेक्स्ट वाले वीडियो में वो देखेंगे और उसके साथ साथ उसमें कुछ एक प्रश्न होंगे, उस प्रश्नों की चर्चा करेंगे। Thank you.